नमस्कार्ट, स्वागत यापका फल्मी बीच में, आपके साथ मैं हूँ दिपिका नयाद टीवी की नागिन मॉनी रॉय किसी ना किसी वोजह से लोगों को चौका देती है मॉनी रॉय अपने लुक्स के लिए फैंस के बीच जाने जाती है एक बार फिर मॉनी रॉय का नया लुक सब के सामने आया है दरसल मॉनी रॉय को मॉंबई एरपोर्ट पर स्पोर्ट क्या गया जहां मॉनी रॉय वाइट कलर की ड्रेस में नजराई मॉनी रॉय का ग्लैमरस अंदाज देखने लायक था उन्होंने आखों पर काला चश्मा लगाया था जो उनकी ड्रेस को कॉंप्लिमेंट दे रहा था कैमरे को देखकर मॉनी रॉय ने भी हाट अंदाज में पोस दिये लेकिन क्या इसके साथ आपने गौर किया कि मॉनी रॉय की शक्ल पहले से बदल गई है जी हाँ सरजरी का असर उनके चेहरे पर दिखाई देने लगा है दरअसल मॉनी रॉय के लिप्स अब अलग से दिखाई देते हैं इतना ही नहीं उन्होंने लुक्स को लेकर लिप्स सरजरी भी करवाई है जिसके बाद उनकी नैचुरल ब्यूटी कहीं खोसी गई है अगर आप मौनी रोई की पुरानी और नई तस्वीर को आपस में विलाएंगे तो आपको जमीन और आस्मान का अंतर नजर आएगा टीवी के नागिन पहले से कई गुना जादा बदल चुकी है आपको बता दे कि फिल्म गोल्ड में मौनी रोई अक्षिकुमार के साथ नजर आई थी गोल्ड के तुरंद बाद मौनी रोई ने एक और फिल्म साइन की इस फिल्म का नाम है ब्रमास ब्रमास में मौनी रोई के अलावा मिताब बच्चन, आलिया भट और रणबीर कपूर जैसे सितारे भी नजर आएंगे इतना ही नहीं मौनी रोई बॉल्यूड एक्टर राजकुमार राओ के साथ भी नजर आने वाली है इस फिल्म का नाम Made in China बताय जा रहा है यानि मौनी रोई की जोली फुल है गोल्ड की रिलीज के बाद मौनी रोई के पास दो फिल्मे और है जबकि दो तिन निर्माताओं से अभी बाची चल रही है बैरहाल हमारे इस वीडियो में बस इतना ही लेकिन बाकी वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले